आप देख रहे हैं MNS News, सच ज़रूरी है नमस्कार आप देख रहे है MNS News Live, मैं आपके सद कुछी आगे, देखते हैं कुछ खास सब रलोम मन देखकर नर्स के साथ बलाद कर, गरभववती हुई तो शादी से कर दिया इंका दावा कर, दावा देखकर जबरन गरभववाद करवा दिया एक अस्पिताल में कारियरत नर्स को दूसरे अस्पिताल में काम करने वाले युवक ने शादी का जासा देखकर बलाद कार किया, यूती गरभवती हुई तो शादी से इंकार कर दिया साथ ही उसका गर्भपात भी करा दिया। फिडिता की शिकायद पर बड़नेरा पुलिस ने आरूपी अर्श सलाम काजी के किलाफ भावी दिक्सा की तारा 370, 316, 470 और 506 के तहत मामला ज़च्ट किया। पड़नेरा पुलिस ने के पुलिस सुत्रों के सिर्मुली जानकारी के अनुसार फिडिता के पीता के निधन के बाद वह एक अस्पिताल में नौपरी कर नहीं थी। उसी अस्पिताल के सामने वाले अस्पिताल में नौकरी करने वाले अरसलाम काजी ने उसके इससी मुलाकात हुई आरोपी ने उससे कहा कि वहाँ उससे शादी करना चाहता है दोलों के बिचमें परीम संबंद स्तापित हो गए आरोपी के ने कई बार उससे शारिविक संबंद स्तापित किये जिससे वह गर्भवती हुए पिड़तान ने अर्सलाम से शादी के लिए कहा तो आरोपी ने कहा कि उसकी मा उसे दहज में क्या देखी गर्भवात करा लो यूती ने मना कर दिया तो आरोपी ने जबरण मेडिकल से दवा देकर उससे फिला दिया उसके उसका गर्भवात हो गया पिड़तान की शिकायतर पुलिस ने आरोपी पर मामला ज़च किया है शिवशाही चलाना बन रही चुनोती कभी पार्ट की कमी कभी जानकार मैकेनिक की कमी बन रही है वज़त स्टी महामंडल के शिवशाही बसो का संचलान एक चुनोती बन गया लगातार बसों में आ रही समस्या और बसों के पार्ट की कमी की वज़त से सभी शिवशाही बसों का संचला नहीं हो पारा वही सुत्रों के माने तो एक बड़ी बात और सामने आ रही है कि जो जानकार मेकैनिक की कमी हो रही है क्योंकि शिवशाही बसों के मेंटरन्स के लिए जानकार मेकैनिक काफी कम ऐसे में बसों को बनाने को लेकर भी काफी परिशाने हो रही है इस जिती में बसों को टेपों में खड़ा रखना ही महामंदल की समझ रही करिब 10 शिवशाही बसे अभी भी खड़ी शियुवशाही बसोग की मरम्मत करने के लिए पार्टस तप नहीं मिल रहे छोटे मोटे पार्टस चलधी सभी बसोग में चलेगे बाहर से खरीदे जा रहे हैं जबकि बड़े और मेहिंगे पार्टस के लिए केंद्रिय कारेशाला काम मोह तारना कर दो यही कारण है कि खराब धी दरजनों वो बस वर्क्शॉप के में मरम्मत के लिए कई तीनों से खड़ी गई सुत्रों के माले तो अलग-अलग वर्क्शॉप में दस से जादा शिव शाही बस से खड़ी जादतर बसों का संचलर शुरू हो चुका है, कुछ शिव शाही बसे बची है उससे भी जल्द थीक कर यात्रियों की सुविधा के लिए चलाया जाएगा हमारा पुरा प्रयास है कि यात्रियों को बहतर यात्रा का लाग दे श्रिकांत कर्भने विभागीय नियंतरग एश्पिक नागपूर ने parts exchange कर चला रहे हैं काम और महामंडल के एक कर्मचारी ने बताए कि पिलहाल स्टीर्वारा शिव शाही बस उपर चलाने के लिए parts exchange कर काम चला रहा है वर्क्शॉप में अगर पार्ट नहीं होते तो पहले खड़ी बसों के पार्ट निकाल कर अस्थाई तोर पर दुस्रे बसों में लगाए जाता है कुटों को बचाने के प्रयास में भाई की मौत सब भाई गायल हम गाउ तैसिल के पदापूर में सदाशिव थेर के घर के सामने कुटों को बचाने के कोशिश में कार सड़क के ड्राइवर से टकरा गई और इस जुगटना में कार चालक के मौत हुए जबकि वहां घायल हो गई और बहन घायल हो गई और यहां घाटना 21 अक्तुमबर के रात 11 दस पंदाखी प्रिटग दीवरी निवासी संतोर्च रमेशिक आवगे हैं और यहां वह सुबह 10 बज़े बंगाउ के प्रादमिक स्वास्ति कींडरे में अपनी बहन को छोड़ने जा रहा था और पदमपूर में सदाश्यू थेर के घर के सामने वहान के आगे एक खुटता आ गया कुट्टे को बचाने के प्रयास में काड़ स्कार सड़क की किनारे ड्राइवर से जात तक रहेगा और दुर घटना में कंफेर रूप से घाल चालक तो बूल दिया कि एक मेजी अस्पिताल में मौत हूँ अब आप हमारे चानल को अपने मौबाइल पर भी रिख सकते हैं मौबाइल अपर दिखने की प्लेस्टों से मैंने से उस्ट्री आप से रावड़िट करें इंस्टालिंग वीडर है को फेस्बूक और कई सोचल मेडिया को प्लाट्टों पर हमारा चानल उप्लब को अब इ यह है MNS News Network और आप देख रहे है MNS News